Hello dear student, I am Ajay Singh. Welcome to my YouTube channel, Orator Groups. Friends, आज हम discuss करेंगे class 9th poem first, The Road Not Taken, composed by famous American poet Robert Frost. यह poem बहुत ही सिक्षप्रद है बच्चों, सबसे पहले हम देख लेते हैं इसकी समरी. poet एक ऐसे point पर खड़ा है, जहां से उसे दो आगी रास्ते दिख रहे हैं, और उसे सरल और सुगम रास्ता चुनना है, जिससे वो आसानी से अपने लक्ष को पा सके. ऐसा समय हमारे जीवन में भविस्त में बहुत बार आता है, इसलिए ध्यान पूरोग देखिए सिक्षप्रत पोयम की explanation, देखते हैं, पहला इस्टेंजा. टू रोट्स डाइवर्ड इन ए एलो उड, तू रोट्स दो सडके डाइवर्ड बिभाजित हो रही हैं इन ए एलो उड, उड का मतलब यहाँ पर जंगल से और एलो मतलब पीला, तो जंगल पीला कब होता है, जब जंगल के सभी पेड़ पोधों की पत्तियां पीली हो जात रही हैं जिस जगे पर मैं खड़ा हूँ, अब जब आगे दो मार्ग हैं, लेखक पोईट अकेला है, एक ही मार्ग पर चल सकता है, तो क्या कह रहा है, और मुझे दुख है, I could not travel बोथ, कि मैं दोनों मार्गों पर एक साथ यात्रा नहीं कर सकता हूँ, क्यों नहीं कर सकता, and be one traveler, मैं तो एक अकेला यात्री हूँ, long I stood, बहुत देर तक खड़े हो करके यही सोच रहा है, पोईट यही सोच रहा है, बहुत देर तक उसी पोईट पर खड़ा है, and looked down one, as far as I could, looked down one, एक मार्ग को देख रहा है, as far as I could, जहां तक देख सकता है, to wear it bent, कहां तक देख सकता है, जब तक उवा मार्ग घूम नहीं जा रहा है, bent मतलब घूमना, जब तक उवा मार्ग घूम नहीं जा रहा है, in the undergrowth, undergrowth, small grass को छोटी जो घास जंकाड होती है, जब तक उवा मार्ग छोटी घास फूस जंकाड के पीछे, घूम कर बिलुप्त न करके उस मार्ग को देख रहा है, एक बार फिर से देख लेते हैं, पूरा सारांस जो है, इस्टेंजा फरस्ट का, कि मित्रों, दो मार्ग, एक बिंदू से दो अलग अलग दिसाओं में विभाजित हो रहे हैं, और जंगल की ओर आगे जा रहे हैं, लेखक दुखी है कि मैं दोनों मार्गों में नहीं चल सकता क्योंकि मैं अकेला हूँ, इसी बात को सोच करके, उसी बिंदू पर खड़े हो करके, दूर तक उस मार्ग को देख रहा है, जब तक उवा मार्ग, छोटी छोटी जाड़ियों और पौधों के पीछे घूम कर बिलुप्त नहीं हो जाता, देखते हैं बच्चों, इस टेंजा सेकेंड, देन टूक दा अधर, काफी देर तक उस बिंदू पर उस तक पर खड़ा है पोट, और काफी देर दिमाग पर जोल डाल करके फैसला करता है, देन टूक दा अधर, क्या फैसला करता है, तब मैंने दूसरी सड़क ली, देन का सही मार्ग होगी, तो मैंने दूसरी सड़क चुनी, और यही उचित भी था, and having perhaps the better claim, और उसका चुने जाने का अधिकार भी अधिक था, क्यों था, यह आगे बताएगा पोट, तो मैंने दूसरी सड़क चुनी, क्यों, क्योंकि यही उचित था, और उसको चुने जाने क अधिकार भी अधिक था, because it was grassy, क्यों मैंने दूसरे मार्ग को चुना, क्योंकि उस पर घास उगी थी, मित्रो घास तो सभी मार्गों पर उगी होती, जो कच्चा मार्ग होता है, यहाँ पर घास उगे होने कार्थ यह है, कि अभी तक उस मार्ग को किसी के पैरों के द्वा कुचला नहीं गया था, अर्थात वह मार्ग अभी तक किसी के द्वारा उप्योग नहीं किया गया था, इसलिए पोईट ने उस मार्ग को चुना, because it was grassy, क्योंकि वह घास युक्त था, अर्थात जिस पर अभी and wanted wear और उस पर अभी तक चला नहीं गया था, थो, as for that the passing there, वह सड़क भी प्रियोग होना मानती थी, वह सड़क पे चलना भी वह मान रही थी, थो, as for that the passing there, हलाकि जहां तक मैं चला था, had worn them really about the same, दोनों एक सी प्रियोग होई थी, सड़क देने, देखने में तो लग रही हैं कि दोनों में एक सड़क जो है अभी तक ज़्यादा उप्योग नहीं हुई है, इसलिए मैंने उसका चुनाव किया, लेकिन मैं जहां तक उस सड़क पर, उस मार्ग पर यात्रा की, मैंने अनभो किया कि दोनों सड़क तो एक ही स समान है, सिर्फ सोचने का फर्क है कि कि किस मार्ग से हम आसानी से अपने लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, देखते हैं, इस टेंजा थर्ड, एंड बोथ देट मॉर्निंग इक्कोली ले, प्राता काल का समय है, मैं इस बिंदु पर खड़ा हूँ, आगे मुझे बढ़ना है, सुगम और सरल मार्ग का चेयन करना है, मेरे सामने दोनों मार्ग है, और दोनों मार्ग कैसे हैं, उस समय दोनों सड़के मेरे सामने थी, इन लीप्स नो इस्टेफ है, ट्रॉडन बलेक, और उसकी पत्तियों को देख करके लग रहा था, कि उसके पत्तों को अभी तक किसी के पैरों ने रौंदा नहीं है अर्थात उस मार्ग की पत्तियों को किसी के पैरों ने रौंद का रभीतक काला नहीं किया है I kept the first for another day पर मैंने दूसरे मार्ग पर चलने का फैसला कर लिया था और पहली सड़क किसी और दिन चलने के लिए छोड़ दी थी देखी मित्रों हम अच्छे से जानते हैं जीवन में कि जो मार्ग एक बार आगे बढ़ जाता है वो वापस नहीं आता हलाकि मैं जानता था कैसे रास्ते आगे से आगे निकल जाते हैं I kept the first for another day at knowing how way leads on to way कि कैसे रास्ता आगे से आगे निकल जाता है I doubt it और मुझे संदे हुआ If I should ever come back मैं कभी वापस आ भी पाऊंगा की नहीं क्यों मैंने एक मार्ग का चैन कर लिया और एक मार्ग कल चलने के लिए छोड़ दिया पर मुझे ये मालूम है कि जब हमें एक बार एक मार्ग पर बढ़ जाते हैं तो हमें पीछे वापस दुबारा मौका नहीं मिलता वापस आने का इसलिए मुझे ये संदे हुआ कि क्या मैं कभी दुबारा दूसरे मार्ग पर चलने के लिए आ पाऊंगा अर्थात यहां पर पोएट को ये संदे हो रहा है कि आप मुझे लक्ष अपना इसी मार्गे में प्राप्त करना है उससे चाहे मेरा भविस से अच्छा हो या बुरा हो देखते हैं स्टेंजाफोर आई सैल बी टेलिंग दिस विद आ साई अर्थात आज से वर्सों और वर्सों के बाद मतलब बहुत समय के बाद सदियों के बाद भविस में कभी साई का अर्थ होता है गहरी सास छोड़ना मतलब जो कुछ भी हमारे साथ हुआ उसको बेक्त करने के लिए जब पिछली बातों को याद करते हैं तो एक लंबी सास छोड़ते हुए अपनी बात दोहराते हैं तो वही पोईट कह रहा है कि कभी सदियों बाद भविस में मैं एक गहरी सास छोड़ करके कहूंगा कि किसी जंगल में भविस्य की बात यहाँ पर पोईट कर रहा है कि मैं भविस्य में जो कुछ भी होंगा तब मैं अपने आने वाली पीड़ी को बताऊंगा कि मैं एक बार ऐसे मार्ग पर खड़ा था और आज मैं जो कुछ भी हों उस चैन की वज़े से हुआ हूँ इसलिए जीवन में हमेशा सही मार्ग चुने यही बात यहाँ पर पोईट सोच रहा है कि कभी सदियों बाद यह मैं एक गहरी सास छोड़ कर कहूंगा कि टू रोट्स डाइवर्जड इने उड़ कि एक जंगल में दो सडके एक सडक दो भागों में विभाजित हो रही थी और मैंने उस मार्ग को चुना जो की कम यात्रा की गई थी अर्थात जिस मार्ग पर कम पदचिन बने थे या जिस मार्ग को कम लोगों के द्वारा प्रियोग की गई थी उस मार्ग को मैंने चुना and that has made all the difference और आज मैं जो कुछ भी हूँ भविस्त में पोईट जो कुछ भी होगा तो भविस्त की बात याद करके कह रहा है कि और आज मैं जो कुछ भी हूँ उसी मार्ग के चैन की वजे से हूँ अब देखिए यहाँ पर अभी क्लियर नहीं हुआ कि पोईटा सुख से है कि दुख से क्योंकि वो हमको सिक्षा दे रहा है कि हमें जीवन में ऐसे मार्ग को चुनना है जिससे हमारा भविस्त अच्छा बन सके क्योंकि आप भविस्त में जो कुछ भी होंगे अपने द्वारा चुनने गए मार्ग की वजे से ही होंगे बहुत ही सिक्षा प्रत पोयम थी मित्रों जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो अब सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक जरूर करें